दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूं Devesh. दोस्तों अफ्रीका का भारत के लिए महत्व कई गुना है, लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंस अफ्रीका की है चीन के लिए, इसलिए उसकी दखलंदाजी यहाँ पर बढ़ती जा रही है। अफ्रीका में हमें चीन की लकीर छोटी नहीं करनी है, उससे बड़ी लकीर खींचनी है। और ये सब हाथ मिलाने से, टाटा बाय बाय करने से, बातें देने से तो होगा नहीं। बातों में वजन आता है जब उनको मिलती है बजट की ताकत। तो भारत ने वही किया। अफ्रीका का देश है तंजानिया, भारत ने भैया उसको लोन दिया, सॉफ्ट लोन दिया, आसान ब्याज दर पर दिया। तो दोस्तों आप में से कुछ लोग कह सकते हैं कि भारत सरकार ये पैसा फालतू में क्या बांट रही है, धर्मशाला खोल रखी है क्या हमने, भारतीय टैक्स पेयर का पैसा है, क्यों उड़ा रहे हो? तो दोस्तों आपका कहना एकदम सही है, लेकिन आगे की जानकारी सुनिए, सुन के मजा आएगा। भारतीय एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक ने जो सॉफ्ट लोन दिया था उस पैसे का इस्तेमाल करके तंजानिया की पुलिस फोर्स ने 150 वाहन खरीदे हैं अशोक लेलैंड से। ये दोस्तों वही अशोक लेलैंड कंपनी है जिसके ट्रक आपने सड़कों पर देखे होंगे, इसकी बसों में आपने यात्रा भी करी है। इस प्रकार जो पैसा हमने तंजानिया को दिया वो लौट के भारत आ गया, साथ में थोड़ा बहुत ब्याज भी मिलता रहेगा तंजानिया से। लेकिन उससे बड़ी बात यह है कि हमें तंजानिया से दुआएं मिल रही हैं, उनका पुलिस फोर्स खड़ा हो रहा है। यदि वो अपनी समस्याएं अपने बल पर सॉल्व कर पाएंगे तो स्वाभाविक है चीन को हस्तक्षेप करने का, इंटरफेरेंस का मौका ही नहीं मिलेगा। ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी। अब दोस्तों अशोक लेलैंड यहाँ पर सिर्फ एक उदाहरण है। इसी तरह से कोई भी कंपनी है जो आपको पसंद आती है और आप चाहते हैं कि उसकी प्रगति से आपका प्रॉफिट हो, तो उसके लिए आपको करना पड़ता है उसका चार्ट एनालिसिस। वही करेंगे हम अशोक लेलैंड का, लेकिन उसके पहले स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर है कि भैया इस वीडियो में हम राय, टिप अथवा रिकमेंडेशन कुछ भी नहीं दे रहे हैं। ये कार्यक्रम शिक्षात्मक है, आत्मनिर्भर इन्वेस्टर्स के उपयोग के लिए, रिवीजन के लिए है। तो दोस्तों भले ही अशोक लेलैंड के बारे में पॉजिटिव खबर आई है, 150 वाहन है और कोई ये धंधा समाप्त होने वाला तो है नहीं, पूरा अफ्रीका डला हुआ है, भर भर के एक्सपोर्ट होता रहेगा। लेकिन जब हम चार्ट महालक्ष्मी जी के दरबार में मत्था टेकते हैं, उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हैं, तो वो साफ है कि भैया जी लाल बत्ती जल रही है। आपको जानकारी है दोस्तों, चौराहे पर अगर लाल बत्ती हो तो क्या आप आगे बढ़ते हो? आपको पता है ये चीज, वही चीज तो चार्ट महालक्ष्मी जी यहाँ पर बता रही हैं। साथ में दोस्तों फोकस कीजिए तीन तारों पर, गुलाबी, काले और नीले तारों पर। ये तार कुछ नहीं है दोस्तों, मूविंग एवरेज की लाइन है। आपने वो गजल सुनी होगी कि रेखाओं का खेल है मुकद्दर, वो बात बिल्कुल सही है। दरअसल जो मुकद्दर है वो इन्हीं तीन रेखाओं का खेल है। इन तीन रेखाओं को पढ़ना सीख लीजिए, फिर प्रॉफिट अपने आप चल के आपके पास आएगा। Chart analysis, technical, fundamental analysis की लाइन सीख लीजिए, एक बार सीखेंगे जिंदगी भर कमाएंगे। ध्यान दीजिए, 1 जनवरी के बाद कोर्स की फीस हो जाएगी डबल डबल, इसलिए जल्दी से इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, क्लिक कीजिए और ज्वाइन कीजिए। धन्यवाद, जय श्री राम।